नमस्कार दोस्तों, बड़ी बाधाओं के बाद भी तैमूर लंग दिल्ली पहुँचा और उसने ऐसा कोहराम शहर के अंदर मचाया कि दिल्ली को पनपने में लगभग सौ साल लग अभी दिल्ली पहुँचने में हज़ार किलोमीटर की दूरी बाकी थी और महीनों का वक्त भी। रास्ते में बर्फ़ से ढकी हुई चट्टानें और गर्मी से झुलसा देने वाले रेगिस्तान, बंजर ज़मीनें और रास्ते में एक ही नदी के इतने घुमाव मिलते थे कि दिन भर में एक ही नदी को चालीस बार पार करना पड़ता था। यहाँ पर खाने का एक भी दाना नहीं उगाया जा सकता था और जो रसद साथ में लेके चले थे उसी से काम चलाना पड़ता था। रास्ते में ऐसे ही सैनिकों का चलना मुश्किल था और किसी ने पहले से रास्ता भी नहीं देखा था। खुद ही रास्ता बनाना और खुद ही उन पर चलना और ऐसे ऐसे रास्ते मिलते थे जो रपटीले और पथरीले होते थे, ऐसे जिन पर पैदल यात्री भी न चल पाए। सैकड़ों मीटर की ऊंचाई से हज़ारों घोड़े और सैनिक फिसल फिसल कर खाइयों में गिर चुके थे और कई सैनिक बीमार भी हो चुके थे, जिन्हें रास्तों से वापस भेज दिया गया। रास्ते में वजीर को कई बार ये मजबूर होकर बादशाह से कहना पड़ा था कि हजूर आप घोड़े से नीचे उतरिए, क्योंकि रास्ता ऐसा नहीं है कि घोड़े में बैठ के चला जा सके। बादशाह को खुद कई मीलों तक पैदल चलना पड़ा, लेकिन फिर भी उसका इरादा नहीं बदला। उसे केवल अपना लक्ष्य नजर आ रहा था और ये गुप्तचर ने उसे कुछ रोज पहले ही आकर बताया था कि उसके बाद से उसके जहन में लालच भर गया। सोते जागते चलते फिरते उसे हीरे और जवाहरात ही दिखते थे। दिखता था बड़ा खजाना और साफ कहें तो दिखती थी हिंदुस्तान की धड़कन कही जाने वाली दिल्ली और दिल्ली की ये दौलत बादशाह अपना मुस्तकबिल देख रहा था और इसका नाम था तैमूर। आज की इस मंगोली शासक तैमूर लंग की कहानी में हम जानेंगे कि भारत पे किस प्रकार से उसने आक्रमण किया और कैसे बड़ी बाधाओं के बाद भी तैमूर लंग दिल्ली तक पहुंचा और फिर कैसे उसने इस शहर को ऐसा तबाह किया कि फिर दिल्ली को पनपने में सौ साल लग जाते हैं। कहानी की शुरुआत शुरू से करते हैं। बात करते हैं तेरह सौ अठानवे की और समरकंद का शासक तैमूर लंग मध्य एशिया से होते हुए ईरान, इराक तक का आक्रमण कर लूटमार कर चुका था। वापस लौटते समय जब वो अफगानिस्तान पहुंचा तभी काबुल में एक गुप्तचर उसके पास आता है और ये गुप्तचर दिल्ली से लौटा था। उसने बादशाह को बताया कि दिल्ली की हालत ठीक नहीं है और दिल्ली के बादशाह फिरोज शाह तुगलक की तेरह सौ अट्ठासी में मौत होने के बाद वहाँ पे सल्तनत कमज़ोर नज़र आ रही है। फिरोज शाह की मौत के दस सालों के अंदर यहाँ कई शासक बदल चुके हैं और गद्दी के लिए लगातार हत्याएं हो रही। दिल्ली के तुगलक वंश के आंतरिक कलह का फायदा उठाते हुए उस पर हमला किया जा सकता है। मौका अच्छा है, कामयाब हुए तो इतना माल मिलेगा जो अब तक देखा न होगा। हिंदुस्तान में उन दिनों काफ़ी अमीर देश माना जाता था और सोने की चिड़िया कही जाने वाली हिंदुस्तान के बारे में तैमूर ने भी काफ़ी कुछ सुन रखा था। ऐसे में उसके गुप्तचर की बात सुनते ही वापस लौटने का इरादा बदल गया और अब उसने अपने सिपलासारों को बुलाया और उसे दिल्ली की स्थिति के बारे में बताया। कहा कि एक अच्छा मौका है दिल्ली को लूटने का। इस मीटिंग में उसके कुछ वजीरों का कहना था कि लेकिन हजूर कुछ और बातें हैं जिन पर ध्यान दीजिए। दिल्ली के बादशाह नसीरुद्दीन महमूद शाह के पास हाथियों की एक बड़ी फौज थी और जिसमें बड़ी बड़ी सेनाएँ कांपती थी। सुना है कि उनके सामने कोई नहीं टिक पाता और साथ ही साथ दिल्ली की फौज भी काफ़ी बड़ी है। हमारा मानना है कि एक बार अच्छे से सोच लिया जाए, फिर कोई निर्णय इस पर किया जाए। दिल्ली के बादशाह के हाथियों की फौज के बारे में तैमूर लंग ने भी सुन रखा था और इस बारे में वो अपनी आत्मकथा में भी लिखते हैं कि समरकंद में ही मैंने भारतीय हाथियों के बारे में कहानियाँ सुनी थी। उनके चारों बख्तर लगा होता था और कहा जाता था कि हाथी के बाहरी दांतों में जहर लगा दिया जाता, जिनको वो लोगों के पेट में घुसा देते थे। इन हाथियों पर तीरों और भालों का कोई असर नहीं होता था और ये हाथी सूंड में भी किसी को भी लपेट कर कुचल देते थे, पेड़ तक को उखाड़ देते थे और सामने वाली सेना के हाथियों के सामने फैल हो जाती थी। ऐसा तैमूर लंग खुद अपनी आत्मकथा में कहते हैं। तैमूर लंग को जब मीटिंग में वजीरों ने दिल्ली के हाथियों की बात बताई तो कुछ देर तक तैमूर लंग भी सोच में पड़ गया और उसने कुछ दिन का समय लिया और कुछ रोज बाद अपने सिपलासारों को पुनः मीटिंग बुलाई। देखो कुछ महीने की बात है, अगर जीत गए तो बढ़िया और अगर ज़्यादा परेशानी हुई तो वापस आ जाएंगे, एक चांस लेने में क्या दिक्कत है, ये वाक्य कहता है तैमूर लंग। महीना अगस्त का आता है और तैमूर लंग की फौज दिल्ली कूच करने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन तैमूर के सामने दिल्ली जीतने की सबसे बड़ी चुनौती दिल्ली तक पहुंचने की थी। उसके पास करीब एक लाख सैनिक थे, करीबन एक हज़ार किलोमीटर का रास्ता तय करना था। मशहूर इतिहासकार जस्टिन मोर्जी ने अपनी किताब तोमेरलैन में बताया है कि वो लिखते हैं कि भले ही तैमूर की सेना को लड़ने का ज़बरदस्त अनुभव था, लेकिन दिल्ली तक आने के लिए जैसे जैसे रास्तों से उसको गुजरना पड़ा उन पर चलने का अनुभव उन्हें कतई नहीं था। आगे लिखते हैं कि कोई भी और सेना होती तो हार जाती और आधे रास्ते से वापस लौट जाती, लेकिन तैमूर लंग मरते घोड़ों और सैनिकों को देख कर भी पीछे नहीं हटा और वो लंगड़ा था और उसने कई बार पैदल भी चलना पड़ा, लेकिन उसने अपना इरादा नहीं बदला और ना ही हार मानी थी। तमाम परेशानियां झेलते हुए तकरीबन तीन महीने बाद वो सिंधु नदी पर आ पहुंचा। उधर दिल्ली में इस खबर से हड़कंप मच गया था कि यहाँ के बादशाह नसरुद्दीन महमूद शाह आपसी कलेश के चलते वैसे भी डरे हुए थे। ऐसे में दिल्ली में असली हुक्म मल्लू इकबाल खां और सारंग खां चलाता था। जब तैमूर लंग सिंधु नदी पर आकर रुका तो यहाँ सारंग खां ने उसे आगे बढ़ने से रोक दिया, लेकिन तैमूर ने उनकी सेना को कुछ ही घंटों में हरा दिया और आगे बढ़ा। अब मंगोलों की फौज सिंधु नदी पार करके हिंदुस्तान में घुस चुकी थी और बहुत तेज़ी से दिल्ली की ओर बढ़ रही थी। जो भी रास्ते में विरोध करता उसे कुचल दिया जाता और दिल्ली तक पहुंचते पहुंचते तैमूर ने करीब एक लाख हिंदू लोगों को बंदी बना लिया था, जिन्हें कुछ रोज बाद ही मारने का आदेश दे दिया था। उसे डर था कि कहीं ये युद्ध के दौरान ऐसा नहीं हो कि बंदी उत्साहित होकर दिल्ली के सैनिकों के मददगार बन जाए, इसलिए उसने एक एक बंदी को मरवा दिया था। दिल्ली के पास जब तैमूर का काफिला पहुँचा तो उसने दिल्ली की सीमा से सटे लोनी में अपना शिविर लगाया और इधर दिल्ली का बादशाह महमूद साहब परेशान था। उन्हें पता था कि उसके पास तैमूर की सेना का मुकाबला करने के लिए सैनिक काफ़ी कम है। आंतरिक कलह के चलते कई बार दिल्ली की सेना में बगावत हो चुकी थी और सैनिक भी अलग अलग गुटों में बटे हुए थे। बादशाह के पास तकरीबन दस हज़ार घोड़े और चालीस हज़ार सैनिक और करीब डेढ़ सौ हाथी थे। उनके सैनिकों और घोड़ों की संख्या काफ़ी कम थी तैमूर की सेना के सामने, लेकिन बादशाह और उसके खासम खास वजीर को मल्लू इकबाल खान को अपने हाथियों की फौज पे बहुत बड़ा भरोसा था। ये फौज ही उनकी रही सही हिम्मत बांधे हुई थी। इसी दौरान मल्लू खां एक प्लान बनाता है और प्लान था कि अचानक तैमूर लंग के शिविर पर हमला किया जाए। इससे घबरा कर वो वापस भाग जाएगा, लेकिन शायद दिल्ली के बादशाह और उसके वजीर भूल गए थे कि तैमूर लंग ने यूँ ही एक के बाद एक देश फतेह नहीं किए। उसके लिए कहा जाता था कि वो हमेशा अपने दुश्मन की चाल से एक कदम आगे चलता था। मल्लू खां के हमले का प्लान तैयार था, लेकिन इससे दो रात पहले ही तैमूर लंग के सैनिकों ने दिल्ली के शाही असले खाने में तैनात एक सैनिक का अपहरण कर लिया था। सैनिक को पीटा गया और उसने मल्लू खां का सारा प्लान वहां पे बता दिया। तैमूर लंग के शिविर पर हमला किया तो उल, उसे उल्टे पांव भागना पड़ा। अब भी यह तय हो चुका था कि एक बड़ा युद्ध होकर रहेगा और दोनों तरफ से तैयारी शुरू हो गई। बाद सत्रह दिसंबर तेरह सौ अठानवे को मल्लू खां और बादशाह महमूद शाह की सेना तैमूर लंग की सेना से लड़ने के लिए दिल्ली गेट से बाहर निकली। उन्होंने हाथियों को बीच में रखा और उनकी सबसे बड़ी जो ताकत थी वही हाथी। उन पर हाथ हथियारों से लैस सैनिक सवार थे और लड़ाई में तैमूर की सेना भारी पड़ने लगी, लेकिन जब दिल्ली के हाथी आगे बढ़े तो मंगोलों की सेना कुचले जाने लगी। दिल्ली के बादशाह महमूद शाह और वजीर मल्लू खां ये देखकर बहुत खुश होते हैं, लेकिन जैसा कि उस समय कहा जाता था कि तैमूर की हर चाल सामने वाले से एक कदम आगे होती है, यहाँ भी तैमूर ने हाथियों से निपटने का प्लान पहले ही तैयार कर लिया। जस्टिन मोर्जिन अपनी बुक में लिखते हैं कि तैमूर लंग ने बैलों और ऊँटों के ऊपर लकड़ी और सूखी घास लदवा दी थी। युद्ध के दौरान जहां इन्हें खड़ा किया गया उनके पीछे बड़े बड़े गड्ढे खुदवा दिए। युद्ध में जब दिल्ली की सेना के हाथी आगे बढ़ बढ़ने लगे तो तैमूर ने अपने सैनिकों से ऊंट और बैलों पर रखी घास में आग लगाने को कहा। जलती आग के साथ ऊंट जब आगे बढ़े तो हाथी डर कर उल्टे पांव भागने लगे। आगे जाते तो गड्ढे में गिरते, इसलिए वो उल्टे भागे और अब वो अपने ही सैनिकों पर चढ़ने लगे, उन्हें कुचलने लगे। दिल्ली के सैनिकों में इससे हड़कंप मच गया और दिल्ली की हार निश्चित हो गई। कुछ ही घंटों में तैमूर लंग ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और दिल्ली के बादशाह महमूद शाह और उसके वजीर मल्लू खां दिल्ली छोड़कर जंगलों में भाग गए थे। इसके बाद दिल्ली में मंगोली सैनिकों ने जश्न मनाया और इस दौरान औरतों को छेड़ने लगे। वो गली गली में रुपया, पैसा और अनाज लूटने लगे। ये देख दिल्ली के लोगों ने बहुत बड़ा विद्रोह किया था। सड़कों पर जमकर खूब खरा होता है। बताते हैं कि जब दिल्ली के लोगों के विरोध की बात तैमूर लंग को पता चली तो उसने दिल्ली के सभी हिंदू को ढूंढ ढूंढ कर कत्ल कर दिया था। उसके अगले चार दिन तक पूरा शहर खून से रंगा था। इतिहासकार जस्टिन मोरजी आगे लिखते हैं कि तैमूर के सैनिकों को दिल्ली में लूटपाट करने और लोगों की मारने की खुली छूट थी। बड़ी संख्या में लोगों ने बचने के लिए एक मस्जिद में शरण ली। होने लगा कि मंगोली सैनिक यहाँ नहीं आएँगे, लेकिन वहाँ पर भी सैनिक उनका पीछा करते करते हुए आ जाते हैं और मोरजी के मुताबिक उन्होंने काटे हुए सिरों का ऊँचा सा ढेर लगा दिया था। वो आगे बताते हैं कि इस बीच तैमूर लंग दिल्ली में केवल पंद्रह दिन रहा था और इस दौरान उसने वजीर और सैनिकों ने दिल्ली को बड़ी बेरहमी से लूटा, लोगों की फसलों को तबाह कर दिया था और ऐसा हाल किया कि दिल्ली अगले सौ साल तक उभर नहीं पाई। अगर इतिहासकारों के माने तो दिल्ली उजड़े और बर्बाद हो जाए। तैमूर लंग को इससे कोई मतलब नहीं था, क्योंकि उससे दिल्ली प्रशासन नहीं करना था। वो केवल और केवल एक मकसद से आया था, उसे लूटने, और उसने ये अपना मकसद भी पूरा किया। आज के इस वीडियो में हमने दोस्तों तैमूर लंग के बारे में जाना। वीडियो अगर पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.